Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट्स सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी बीएड ENTRANCE EXAM की तैयारी कर रहे हैं। वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं जिसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। ये स्टडी गाइड है, इसमें सारा का सारा जो सिलेबस है वो कवर किया गया, चाहे समान Hindi हो, समान ज्ञान हो, समान अभिरुचि परीक्षण हो, और यहाँ पर इससे संबंधित सात साल पेपर भी आपको इसी पुस्तक में मिल जाएंगे। सत्ताईस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न भी हैं। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है। बीएड ENTRANCE की स्टडी गाइड जिसे आप लोग देख रहे थे, उसके साथ साथ में चक्षु प्रकाशन की यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग प्रैक्टिस सेट भी आता है। प्रैक्टिस सेट में भी पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे और सात से ज़्यादा सॉल्व पेपर भी मिल जाएंगे। उनतालीस से ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न भी इसी पुस्तक में है। इन दोनों पुस्तकों की लिंक यानी इस पुस्तक की भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दी है। और प्रैक्टिस सेट में भी आपको इसी प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे जिस प्रकार के प्रश्न बीएड ENTRANCE में पूछे जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले एडेड जूनियर भर्ती की, जो भर्ती लगभग ढाई तीन साल पुरानी है उत्तर प्रदेश की, और इस, इस भर्ती का मामला कोर्ट चला गया था। विद्यार्थियों ने कई बार धरना प्रदर्शन भी किया, आंदोलन भी किया। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पूर्व सैनिक नागेंद्र पांडे और बहुत सारे जो छात्र हैं, इन्होंने पीएनपी में भी धरना प्रदर्शन किया। साथ में यहाँ पर अपर शिक्षा निदेशक के यहाँ पर भी कई बार धरना प्रदर्शन किया। मामला कोर्ट में गया है। फाइनली अब वो दिन आ गया है जिस दिन इस केस पर निर्णय हो जाएगा। ये देख सकते हैं पंद्रह फरवरी की ये लिस्ट है और इसमें ऑनरेबल जस्टिस सौरभ श्याम शमशेरी जी की कोर्ट है और इस कोर्ट में बारह तारीख को जो माफ कीजिएगा पंद्रह तारीख को आर्डर सुना जाएगा। आर्डर इसका पहले ही सुरक्षित किया जा चुका था, इसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही जानकारी दी थी। और देखते हैं कि पंद्रह तारीख को क्या होता है। बहुत सारे विद्यार्थियों को इंतजार है कि जल्द से जल्द ये भर्ती कंप्लीट हो। इस भर्ती की परीक्षा भी हो चुकी है और इस भर्ती का दो बार परिणाम भी जारी किया जा चुका है। अगली जो सूचना है वो बिहार की है। दो सूचनाएं हैं, उसके बाद में फिर यूपी की बहुत सारी सूचनाएं हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि बिहार के बजट के बारे में सूचना दी गई है। एक साल में सरकार देगी तीन लाख नौकरियां, शिक्षा व पुलिस में सबसे अधिक बहाली। तो शिक्षा में तो हम लोग देख ही रहे हैं कि लगातार नौकरियां निकल रही हैं और वहीं पर सिपाही भर्ती के बारे में भी एक बड़ी घोषणा कर दी गई है। समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है कि बिहार में सड़सठ हजार सात सौ पैंतीस पुलिसकर्मियों की होगी भर्ती। राज्य सरकार ने नए वित्तीय वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए पेश किए गए बजट में गृह विभाग के लिए सोलह हजार तीन सौ तेईस दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। यह कुल बजट राशि का पाँच दशमलव आठ छह प्रतिशत है। हालांकि गृह विभाग के स्थापन मद में पंद्रह हजार चार सौ अड़सठ दशमलव पाँच पाँच करोड़ खर्च किए जाएंगे। तो विद्यार्थियों को यहाँ पर जो नए विद्यार्थी हैं, जो विद्यार्थी पुलिस में जाना चाहते हैं, उनके लिए भी एक बड़ा मौका इसी साल मिल सकता है। इसी बीच उत्तर प्रदेश के जो सीएम हैं, सीएम योगी, उनका भी एक बयान आया है नौकरियों को लेकर के। हालांकि यहाँ पर निजी क्षेत्र की बात ज़्यादा की गई है। लिखा है कि यूपी में नौकरी और रोजगार के एक दशमलव दस करोड़ नए अवसर, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा, ground breaking ceremony at the rate four का आयोजन यूपी की 25 करोड़ जनता की आकांक्षाओं, युवाओं की अपेक्षाओं को पूरा करने के साथ साथ यूपी की अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण पड़ाव होगा। और कोई नई इसमें जानकारी नहीं दी गई है, बस यही बार बार कहा गया है कि बहुत सारा निवेश आएगा, जब निवेश आएगा तो लोगों को बहुत सारी नौकरियां मिलेंगी। प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के भी सूचनाएं हैं। लिखा, शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग, प्राथमिक शिक्षकों की नई भर्ती निकालने की मांग को लेकर के डीएलएड प्रशिक्षितों ने भी शिक्षा राज्य मंत्री संदीप सिंह के आवास के बाहर प्रदर्शन किया। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को इको गार्डन भेज दिया। डीएलएड संघ के अध्यक्ष रजत सिंह ने कहा कि पांच वर्ष से अधिक समय में भर्ती न आने के कारण डीएलएड प्रशिक्षित मानसिक तनाव से जूझ रहे हैं। और उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव के समय तत्कालीन शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी ने सत्रह हजार शिक्षक भर्ती को लेकर के लिखित आदेश दिया था, लेकिन दूसरा वर्ष भी लगा हुआ है, भर्ती अभी तक नहीं निकली है। इन विद्यार्थियों ने कल जो शिक्षा मंत्री हैं, मैंने कल आप लोगों को जानकारी भी दी थी, वहां पर प्रदर्शन किया था और उसके बाद में इन विद्यार्थियों को वहां से गिरफ्तार करके फिर से पुनः इको गार्डन भेज दिया, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
देना होगा, हम छीन के लेंगे, हक हमारा देना होगा, हम छीन के लेंगे।
भर्ती दो, भर्ती दो,
शिक्षा मंत्री भर्ती दो,
भर्ती दो, भर्ती दो,
एक दो भर्ती दो, भर्ती दो, भर्ती दो, योगी जी भर्ती दो।
नकल विरोधी कानून पर राष्ट्रपति की मुहर, कानून के तहत अपराध संज्ञेय व गैर जमानती है। भर्ती परीक्षाओं में नकल पर सख्ती का कानून अब लागू हो गया है। परीक्षाओं में गड़बड़ी करने वालों को तीन से पाँच साल तक की कैद और दस लाख रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। लोक परीक्षा विधेयक 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मंजूरी दे दी है। इस कानून का मकसद सरकारी प्रवेश व भर्ती परीक्षाओं में पारदर्शिता, निष्पक्षता व विश्वसनीयता लाना है। परीक्षा में सेवा प्रदाता की गड़बड़ी पर अब तीन से लेकर के दस साल तक की सजा और एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाया जाएगा। कानून के तहत सभी अपराधी संज्ञेय व गैर जमानती होंगे। सिपाही भर्ती को लेकर के भी सूचना है, जो परीक्षा होनी है सत्रह और अठारह फरवरी को। लिखा हुआ है कि घड़ी, चश्मा, टोपी व खाने का सामान प्रतिबंधित, एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। पुलिस भर्ती परीक्षा के नोडल अधिकारी डीसीपी आशुतोष द्विवेदी ने बताया कि परीक्षा केंद्र के भीतर किसी भी तरह की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को ले जाने पर रोक है। इसके अलावा घड़ी, चश्मा, टोपी, खाने का सामान भी प्रतिबंधित किया गया है। परीक्षा संबंधी तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा चुका है और इसके साथ ही परीक्षा ड्यूटी में लगे अफसरों व कर्मचारियों को विस्तृत दिशा निर्देश दिए जा चुके हैं। पुलिस भर्ती एडमिट कार्ड की लिंक भी जारी कर दी गई है और एक हेल्प डेस्क नंबर भी जारी किया गया है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अगर विद्यार्थियों को कोई असुविधा है तो यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। एसएससी का भी परिणाम जारी किया गया, उसको लेकर के भी सूचना है। लिखा है कि दिल्ली पुलिस एवं सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स में उप निरीक्षक भर्ती में मेडिकल के लिए सात हजार छियालीस अभ्यर्थी योग्य पाए गए हैं। RO ARO को लेकर के विद्यार्थी अभी भी आक्रोशित हैं और लिखा है कि RO ARO पेपर लीक मामले की हो उच्च स्तरीय जांच। लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा 2023 का पेपर लीक होने के मामले में जांच कराने की मांग शुरू हो गई है। दोबारा परीक्षा कराने की मांग भी हुई है।
रविवार को आयोजित परीक्षा का पेपर लीक होने की शिकायत के बाद आयोग ने आंतरिक जांच समिति का गठन किया है। साथ ही एसटीएफ से जांच कराने की संस्तुति भी की है, लेकिन प्रतियोगी इससे संतुष्ट नहीं है। युवा मंच के संयोजक राजेश सचान ने मुख्यमंत्री के एक्स पर पोस्ट करके हाईकोर्ट के निर्देशन में पूरे मामले की उच्च स्तरीय जांच कराने की मांग की है। उन्होंने तय अवधि के भीतर जांच पूरी करने की मांग भी की है। और बात सही है, विद्यार्थी विद्यार्थियों ने देखा है कि जितनी भी भर्तियां हुई थी जिनमें धांधली के आरोप लगे थे, चाहे एलटी ग्रेड हो या पीसीएस की भर्ती हो या राजस्व लेखपाल की भर्ती हो, इस आंतरिक जांच से और इस एसटीएफ की जांच से हुआ कुछ भी नहीं है। फिलहाल ये विद्यार्थी प्रयागराज के पत्थर गिरजाघर में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं चौंसठ दिन से लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, चूंकि उत्तर प्रदेश की लगभग सभी भर्तियां रुकी हुई हैं। खासतौर से ये विद्यार्थी शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं, टीजीटी, पीजीटी, एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती और नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की मांग भी शामिल है। हरियाणा से कांस्टेबल भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है, उसको लेकर के भी यहाँ पर सूचना है, छह हजार पदों पर यह वैकेंसी निकली है। उत्तर प्रदेश में एक वैकेंसी हुई थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ, जो शिक्षा मित्रों के समायोजन के बाद में दो भर्तियां हुई थी, एक अड़सठ हज़ार पाँच सौ और एक उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में भी धांधली के बहुत बड़े आरोप लगे थे कि बहुत सारे विद्यार्थियों ने अंदर से नंबर बढ़वा लिए हैं, कापियाँ भी जलाई गई थी, बहुत सारी चीज़ें हुई थी और सिंगल बेंच ने सीबीआई जांच के आदेश भी दिए थे। और उसी में से एक और मामला था कि कुछ विद्यार्थियों को जांच में ये पाया गया था कि उनके जो नंबर हैं वो ओएमआर में कम है, लेकिन जो टेबुलेशन होता है जहां पर बाबू नंबर देता है जिस चार्ट में, उस नम उस टेबुलेशन में उन विद्यार्थियों के नंबर बढ़ाए गए, ये इन विद्यार्थियों ने बढ़वा लिए। उसके बाद में इन विद्यार्थियों के को जांच में बाहर किया गया। बाहर करने के बाद में ये जो फर्जी छात्र थे वो कोर्ट चले गए कि हम हमारा रिजल्ट आया है भर्ती में और हमको नौकरी नौकरी दी जाए। और उसी पर ये सूचना दी गई है समाचार पत्रों के माध्यम से कि कोर्ट ने इन विद्यार्थियों को बाहर तो किया ही है, साथ ही जुर्माना भी ठोका है। लेकिन मैं एक और महत्वपूर्ण बात बताऊंगा इस आदेश में लिखा, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक आदेश में कहा है कि चयन प्रक्रिया की निष्पक्षता प्रतियोगी परीक्षा की आत्मा है, इसलिए मेरिट के साथ समझौते की अनुमति नहीं दी जा सकती है। ऐसा करने से परीक्षा तंत्र की विश्वसनीयता व भरोसा कम होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोर्ट ने 2018 की अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती में धांधली करके कम अंक पाने के बावजूद टेबुलेशन में अधिक अंक दर्ज कर चयनित अभ्यर्थियों की एक साल के भीतर जांच के बाद नियुक्ति निरस्त करने के आदेश में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया गया। तो जांच में इन विद्यार्थियों को बाहर किया गया था और उसमें यह राहत पाने के लिए ये विद्यार्थी जो थे फर्जी छात्र, ये कोर्ट चले गए थे कि हमारा रिजल्ट आया है, बस हमको नौकरी दी जाए। लिखा हुआ है कि नियुक्ति निरस्त करने के खिलाफ ये विद्यार्थी उनतीस सहायक अध्यापकों की उन्नीस याचिकाएं खारिज कर दी गई हैं। साथ ही प्रत्येक याची पर पाँच हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। यह राशि चार सप्ताह में हाईकोर्ट विधिक सेवा समिति में जमा करके रसीद फाइल में रखने का आदेश दिया है। ये जो फर्जी छात्र थे जिन्होंने अपनी जो कॉपी ओएमआर थी या तो खाली छोड़ी थी या तो कुछ बहुत कम नंबर की, जैसे किसी ने चार नंबर थे, वास्तव में किसी के आठ नंबर थे, लेकिन टेबुलेशन में इन्होंने बढ़वा लिया था चौरासी नंबर, पैंतालीस नंबर और अड़सठ नंबर, इस तरीके से इन्होंने नंबर बढ़वा लिया था और ये नियुक्ति के लिए पात्र हो गए थे।
तो हाईकोर्ट को ये भी तो एक बार देखना चाहिए कि ये जो विद्यार्थी हैं इनके ये नंबर किया किसने, किस तरीके से हुए, उन अधिकारियों उन कर्मचारियों के बारे में सोचना चाहिए और एक विस्तृत ऑर्डर देना चाहिए जांच का कि इस तरीके से कितने विद्यार्थी हैं और अगर बहुत ज़्यादा है तो इसमें बड़ी कार्रवाई और एक बड़ा आदेश, विस्तृत आदेश देना चाहिए। केवल यही नहीं कि हाँ भाई ये है इनको बाहर किया जाए, इनको नौकरी नहीं दी जाएगी। ये सब चीज़ें हुई कैसे, इसके बारे में हाई कोर्ट को सोचना चाहिए। और चूंकि देख सकते हैं यहाँ पर लिखा याचियों को नाजायज़ फायदा पहुंचाया गया, जिसे कोर्ट ने उत्तर पुस्तिका मंगवा करके सत्यापित भी किया है। मामले की विवेचना अभी भी चल रही है, पता नहीं कब तक चलेगी। आज के वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।